Welcome to my YouTube channel SHAN E DEODAR. Friends, आज का जो हमारा वीडियो है इसमें हम बात करेंगे पाकिस्तानी cricket टीम के बारे में। कहते हैं Pakistani team Australia honeymoon tour पर गए या कि cricket के tour पर। वीडियो को देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं। तो फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तानी cricket टीम के बारे में। पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर जब निकले तो बहुत सारे सवाल सामने आए। पहला सवाल तब लोगों ने उठाया जब पाकिस्तान के खिलाड़ी खुद अपना लगेज उठा रहे थे, जिस पर लोगों ने कहा है कि पाकिस्तानी खिलाड़ियों का कोई इज्जत ही नहीं है, इनको खुद ही अपना लगेज उठाना पड़ा। लेकिन असल में बात कुछ और थी। बात यह थी कि फ्लाइट छूटने वाली थी, इसीलिए पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने जल्दी में खुद ही अपना लगेज उठाया ताकि फ्लाइट छूट ना जाए। लेकिन और एक बात सामने तब आई जब पाकिस्तान के शादीशुदा खिलाड़ियों के साथ उनकी बीवियां नजर आई। इस पर लोगों ने बहुत तनकीद की। लोगों ने कहा है कि पाकिस्तान टीम ऑस्ट्रेलिया cricket खेलने जा रही है या कि अपनी बीवियों के साथ Honeymoon मनाने के लिए जा रही है। कहा जाता है कि वहां खिलाड़ी cricket पर फोकस करें या अपनी बीवी पर। आखिर क्या ज़रूरत थी जो खिलाड़ियों ने अपनी बीवियों को साथ में लाया। ये cricket का tour है या Honeymoon ka tour है? ये खिलाड़ी ऑस्ट्रेलिया में cricket पर डिस्कस करें कि हमें किस तरह यहाँ पर खेलना है, या कि अपनी बीवियों के साथ टाइम स्पेंड करके उनको खुश रखें। अब खिलाड़ी अपनी बीवियों को खुश रखे या cricket पर फोकस करे, ये बहुत बड़ी बात है कि खिलाड़ी किस पर फोकस करे। और दूसरी तरफ जो लोग बाबर आज़म पर तनकीद करते थे उन लोगों का हुआ बुरा हाल, क्योंकि जब बाबर आज़म ऑस्ट्रेलिया पहुंचे और प्रैक्टिस कर रहा था तब ऑस्ट्रेलिया के बहुत सारे फैंस बाबर आज़म से ऑटोग्राफ लेते नजर आए और फैंस का तादाद बहुत ही ज़्यादा था। और बाबर आज़म के फैंस ने यह साबित कर दिया कि बाबर आज़म वाकई में दुनियावी cricket का बहुत बड़ा लेजेंड है। अब आपसे भी मेरी यही गुजारिश है कि आप भी मुझे कमेंट करके बताएं कि वाकई पाकिस्तान का टीम Honeymoon के tour पर ऑस्ट्रेलिया गए या कि cricket के tour पर। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।